आपने बिहार पुलिस को रंगदारी वसूलते तो कई बार देखा होगा, लेकिन क्या आपने कभी एक पूरे गांव के लोगों को रंगदारी वसूलते देखा है? नमस्कार, मैं हूं रोहित कुमार, आप देख रहे हैं News4nation। हम आज बात कर रहे हैं बिहार के उस रंगदार गांव की जहां से गुजरने वाली हर गाड़ी को TAX भरना पड़ता है। ये TAX कोई TAX अधिकारी नहीं वसूलता है, ना ही पुलिस वसूलती है, बल्कि ये जो TAX है वो उस गांव के लोग वसूलते हैं। आपने पुलिस को वसूली करते देखा होगा, पर यह तस्वीर थोड़ी अलग है। जिले में एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें एक व्यक्ति बड़े शान से सड़क के किनारे खड़ा है। वहां से गुजरती सभी ट्रकों से वो पैसा ले रहा है। लगभग हर रोज वहां से करीब 200 गाड़ियां गुजरती हैं। यह गांव है बिहार के शेखपुरा जिले में, जिसका नाम है भदरथी। इस गांव में लगभग 200 गाड़ियां गुजरती हैं। अब इतनी गाड़ियां से जो वसूली होती है उसको कौन ले रहा है, यह बड़ा सवाल है। किसके इशारे पर यह गुंडागर्दी हो रही है, प्रशासन को इसकी खबर है या नहीं पता नहीं, पर इलाके में वीडियो को लेकर काफी चर्चा है। गांव की बदनामी तो पहले से हो रही है। गांव के एक शख्स से बात करने पर उन्होंने कहा कि इससे मेरे गांव की बदनामी हो रही है और युवाओं पर इसका काफी बुरा असर पड़ रहा है। अब तो गांव के बेरोजगार युवा भी दिन दहाड़े पैसा वसूलने में लगे हैं। दरअसल News4nation ने आपको पहले भी कई ऐसे इलाकों की तस्वीरें दिखाई थी जहां पर एक जिले से दूसरे जिले में आने के बाद पुलिस जो है वसूली करती है, लेकिन शेखपुरा का ये गांव जहां के कुछ लोग दिन में भी वसूली करते हैं, जाहिर तौर पर इस वसूली के बाद से उस गांव को लेकर के जो लोग हैं उनके अंदर चर्चा है। सवाल ये है कि क्या पुलिस के इशारे पर या शह पर इस तरह की वसूली का खेल चल रहा है। अधिक अपडेट्स के लिए देखते हैं News4nation। नमस्कार।